हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का MR VYAS के अंदर स्वागत है। और आज हम बात करेंगे आप आपकी कॉम्पिटिटर की वेबसाइट को कैसे बीट कर सकते हैं, एक मेरा पर्सनल सीक्रेट फॉर्मूला। ये क्या है, कैसे काम करता है। अगर आप प्रोडक्ट रिव्यू के रिलेटेड कंटेंट लिखते हैं और वहां पे Amazon की साइट रैंक करती है, उसको कैसे बीट करना है। अगर आपका एग्जिस्टिंग कॉम्पिटिटर अगर एक ब्लॉगर है, उसका ब्लॉग रैंक कर रहा है, उसको कैसे बीट करना है, सारी चीजें विथ लाइव एग्जांपल्स खुद के कीवर्ड से मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं करता हूं और कैसे इसको आप कर सकते हैं, which is one of the most special formula और सबसे बेस्ट फॉर्मूला जो मैं पर्सनली यूज करता हूं। तो चलिए गाइस, चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर, विदाउट वेस्टिंग टाइम इस चीज पर डिस्कस करेंगे। लेकिन एक बार फिर से अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। The more subscriber I will be having, the more videos I will be making, so make sure promote कीजिए चैनल को और अच्छे से अच्छा कंटेंट लेने के लिए लाइक और आपके कमेंट जरूर करके बताइएगा आपको ये कंटेंट कैसा लगा। विदाउट वेस्टिंग टाइम चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। अगर आपने हमारी 9 डेज की ब्लॉगिंग मास्टरी ट्रेनिंग का स्पेशल वीडियो कोर्स ज्वाइन नहीं किया है, link is in the description, आज ही फिल आउट करें और आज ही शुरुआत कर दीजिए आपकी ब्लॉगिंग की जर्नी की। 9 डेज में आपको ब्लॉगिंग की मास्टरी दी जाएगी। मोर देन 3000 पीपल इसको ज्वाइन कर चुके हैं और आप भी उसमें से एक होंगे। चलिए गाइस, बात करते हैं एक कॉम्पिटिटर की वेबसाइट को कैसे बीट करना है। उसके लिए मैं जो सीक्रेट फॉर्मूला आपको बताने वाला हूं, जैसे आज तक आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा कि जो आपका कॉम्पिटिटर लिखता है उसे थोड़ा ज्यादा लिख लीजिए, Google सजेशन के कीवर्ड को ऐड कर दीजिए, दीज आर गुड, ये आपको तो जरूर करना चाहिए। लेकिन उससे बेटर एक सीक्रेट फॉर्मूला है जो मैं यूज करता हूं, वो आपके साथ शेयर करूंगा और इसको कहा जाता है कंसेंसस मैकेनिज्म। क्या, चलिए बात करते हैं। इसका जो मैंने नाम दिया है वो है be a person of a same party. Okay, be a person of a same party मतलब आपको एक ही पार्टी का पर्सन होना पड़ेगा अगर आप एक्चुअली में किसी कीवर्ड के लिए रैंक करना चाहते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या है एग्जैक्टली। तो एग्जांपल के लिए गाइस, यहां पर मैंने कीवर्ड सर्च किया quiet blower fan, okay, which is more of a best quiet blower fan कहो या फिर क्वाइट ब्लोअर फैन कहो, तो ये कहीं ना कहीं वो कंटेंट है जहां पर मैं किसी प्रोडक्ट का रिव्यू लिख रहा हूं। और यहां पे देख सकते हैं हमारे पास तीन टाइप की साइट्स रैंक कर सकती है। एक हो सकता है Amazon की खुद की Ecommerce साइट हो या ईबे की साइट हो या फिर दूसरे जितने भी फ्लिपकार्ट की साइट हो, ये ऐसे Ecommerce प्लेटफॉर्म हो सकते हैं। नंबर टू या तो हो सकते हैं ब्लॉगर्स और नंबर थ्री हो सकता है फोरम की साइट्स। इन तीनों के अलावा किसी और होने के चांसेस बहुत ही कम है किसी पर्टिकुलर कमर्शियल कीवर्ड के लिए, अनलेस कि आप एप्पल ढूंढ रहे हैं, ये ढूंढ रहे हैं तो उनकी होम वेबसाइट आएगी। बट यहाँ पे तीन केसेस होंगे। पहला Amazon जैसी Ecommerce वेबसाइट, नंबर टू आप और हम जैसे ब्लॉगर की वेबसाइट और नंबर थ्री कोई फोरम की वेबसाइट। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं ये कीवर्ड सर्च करता हूं तो यहां पे आपको तीनों तीनों बेस्ट एग्जाम्पल मिलेंगे। एग्जाम्पल के लिए गाइस आप यहां पे देख सकते हैं, सबसे पहले जैसे कि यहां पे Ecommerce की वेबसाइट Amazon, फिर से Amazon, ये कोई साउंड प्रूफ पांडा डॉट कॉम, ये कोई तो ब्लॉगर है जिसकी कॉम्पिटिटर की वेबसाइट है।
इसके बाद आप देख सकते हैं ये भी कोई तो एक वेबसाइट है। इसके बाद आप फिर से ईबे मतलब Ecommerce website, इसके बाद sound proof idea dot com, this is my website. देख सकते हैं 6 जुलाई को पोस्ट लिखा गया था, आज सेकंड ऑफ सितंबर। पिछले एक महीने से Top 10 की रैंकिंग के अंदर मुश्किल से 5 और छठे पोजीशन पे है फॉर दिस पर्टिकुलर कीवर्ड। इसके बाद आप देख सकते हैं फॉरम, मतलब इस कीवर्ड के लिए तीनों टाइप का कंटेंट रैंक कर रहा है। सबसे पहले चीज, अगर कोई फॉरम का रैंक कर रहा है, चाहे वो रेडिट हो चाहे वो कोरा हो, आप बेझिझक कंटेंट लिखिए, आप ऑटोमेटिकली रैंक कर जाओगे। देयर इज नो कॉम्पिटिशन और इसके लिए आपको कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, अभी हमारे पास यहाँ पे जो रैंक कर रहे हैं वो हमारे ब्लॉगर्स हैं या फिर Ecommerce की वेबसाइट। Ecommerce की वेबसाइट को आप बहुत ही क्विकली बिट कर सकते हैं, सब न्यूमरस एग्जांपल आप कीवर्ड उठा करके चेक कर सकते हैं साउंड प्रूफ आइडिया के। इससे पहले दूसरा कीवर्ड बताऊंगा। एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि यह है बेस्ट क्वाइट कॉफी ग्राइंडर। यहां पे आप देख सकते हैं ये एक रिव्यू वेबसाइट है, यहां पे किसी का तो ब्लॉग है, यहां पर sound proof idea dot com, फिर से यहां पे फोरम है। मतलब यहां पर Ecommerce की वेबसाइट नहीं दिख रही है लेकिन कोई दूसरी वेबसाइट दिख रही है। अब इन दोनों केसेस के अंदर कोई सा भी केस हो, नो मैटर, फोरम हो तो आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन अभी आपको क्या करना है, be a part of a party, okay, be a part of a same party. मतलब क्या, आपको वही करना है जो ऑलरेडी कॉम्पिटिटर कर रहा है और उसका एक सीक्रेट टिप है। सीक्रेट टिप क्या है, आपको इन्हीं की तरह बनना होगा। बिकॉज क्यों, इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए Google ने इन सारे कंटेंट को रैंक किया है। मतलब इन कंटेंट के अंदर जो प्रोडक्ट सजेस्ट किया गया है Google के हिसाब से वो प्रोडक्ट ही एक्चुअली इस कीवर्ड के लिए रैंक करने चाहिए। अभी आपको क्या करना है, यहां पर आने के बाद सबसे पहले चीज देखिए amazon.co.uk। जैसे ही आपने कीवर्ड सर्च किया तो Amazon ने क्वाइट ब्लोअर फैन के लिए Amazon का ये पर्टिकुलर पोस्ट रैंक हो रहा है। अगर मैं इसको ओपन करूं तो ये है ये पर्टिकुलर चीज ultra silent radial turbo blower fan. मतलब क्या करना है, जब भी आप कंटेंट लिखेंगे nine best quiet blower fan, nine में से एक सजेशन आपका डेफिनेटली यही होना चाहिए, यही पर्टिकुलर प्रोडक्ट होना चाहिए। ओके, इसके बाद इमेजिन कीजिए कि दूसरा ये प्रोडक्ट है, आपका दूसरा प्रोडक्ट कौन सा होना चाहिए, यही पर्टिकुलर प्रोडक्ट होना चाहिए जो ऑलरेडी रैंक कर रहा है। मतलब हम क्या कर रहे हैं, we are trying to be part of a same party जिसको Google सजेस्ट कर रहा है। तो हमने इन दोनों को इंक्लूड किया। इसके बाद जो टॉप ब्लॉगर है उस ब्लॉगर के ब्लॉग को ओपन कीजिए न्यू विंडो के अंदर और उसको जाके देखिए कि भाई इसने अपने Top 10 के अंदर क्या-क्या प्रोडक्ट कंसीडर कर रखे हैं। मान लो कि वो 9 बेस्ट दे रहा है या 5 बेस्ट दे रहा है, तो वो जो भी बेस्ट दे रहा है, मान लो कि इसने यहां पे दिया हुआ है 5 बेस्ट ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट, इसमें से एक और दो उठा लो। मतलब क्या करना है, आपको उस पर्टिकुलर पार्टी का पार्ट होना है जो ऑलरेडी Amazon के प्रोडक्ट है या फिर आपके जो कॉम्पिटिटर सजेस्ट कर रहा है, दो तीन Amazon के जो ऑलरेडी सर्च रैंकिंग में आ रहा है, दो तीन आपका जो कॉम्पिटिटर है उसके आ रहा है, ये सब मिक्स करके आपके अच्छे हैं। और इसके बाद आप 9 बेस्ट के हिसाब से अगर कंटेंट लिखते हैं तो 3 आपके खुद के होने चाहिए। और जब आप ये करेंगे तो सबसे पहली चीज आपका कंटेंट फ्रेश रहेगा। क्यों? क्योंकि ये तो ऑलरेडी लिख चुके हैं, आप फ्रेश कंटेंट लिख रहे हैं, राइट। नंबर 2, आप actually going to be same party, आप वही कंटेंट कवर करेंगे जिसको Google ऑलरेडी रैंक कर रहा है। नंबर 3, यहां पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये होने वाली है कि आपका कंटेंट जो होगा उसमें एडिशनल 3 प्रोडक्ट होंगे जो नए मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से होंगे, और इसके लिए आप Amazon पे जाकर के बेस्ट सेलर को फाइंड आउट कर सकते हैं। और जब आप इस तरीके से पूरी लिस्ट बनाते हैं तो जब Google और उसका क्राउलर आपकी साइट को विजिट करता है, वो देखता है कि actually you are Suggesting the same product जिसको Google ऑलरेडी सजेस्ट कर रहा है। अब ये तो क्या है, Amazon की वेबसाइट है, राइट, इसमें प्रोज और कॉन्स नहीं है, लेकिन आपके कंटेंट के अंदर प्रोज और कॉन्स रहेगा तो Google को लगता है आपने प्रॉपरली एनालाइज किया हुआ है, तो amazon.co.uk को रैंक करने से बेटर है आप आपकी खुद की वेबसाइट को वो रैंक करेगा। इसके बाद इन ब्लॉगर ने इसने आउटडेटेड कंटेंट हो सकता है because you are writing the fresh, आपने उसी के कुछ सजेशन को इंक्लूड किया तो Google को यह भी ट्रस्ट हो जाता है कि भाई ये बंदे ने वो भी इंक्लूड किया जो ऑलरेडी रैंक कर रहा है, मतलब इसमें वो भी क्वालिटी है। और तीसरी, आप आपके तीन चार प्रोडक्ट और ऐड करेंगे जो कि बेस्ट सेलर के लिस्ट से आ रहे हैं Amazon के, तो वहां से Google को कॉन्फिडेंस होता है और आपका कंटेंट अप रैंक होता है। तो गाइस ये स्ट्रेटेजी होनी चाहिए अगर आपको किसी कॉम्पिटिटर को बीट करना है। नंबर वन, आपने ये कवर कर लिया कि आपका जो competitor seven best quiet blower fan को कवर कर रहा है, you are covering nine best. Nine best में भी तीन तो आपने उसी से उठा लिया, चार पांच ऑलरेडी Amazon के जो रैंक हो रहा है उसी को उठा लिया, और जब आप इसको चेक करेंगे तो यू विल फाइंड कि आपका पोस्ट एक्चुअली रैंक करेगा। जब मैं कभी कंटेंट को भी अपडेट करता हूं किसी कॉम्पिटिटर को बीट करने के लिए तो यही सीक्रेट स्ट्रेटेजी यूज करता हूं। जाओ देखो उन्होंने क्या इंक्लूड किया है, उसमें से कुछ उठा लो। एग्जांपल के लिए इसने ये पांच इंक्लूड किए, उसमें से दो उठा करके अपने अंदर डाल दो, राइट, एक और बढ़ा दो, उन्हीं का वाला इंक्लूड कर दो, और क्या ऑलरेडी Google ने रैंक किया उसी को ऐड करो, रिजल्ट तीस दिन के बाद में जाके देखो आपकी साइट टॉप रैंक पे आ जाती है। और यही फंडा अगर आप सेकंड पेज से फर्स्ट पेज पे आ सकते हैं, फर्स्ट में बॉटम पे है तो वहां पे नंबर वन पे आ सकते हैं। तो आई होप गाइस कि आपको ये सीक्रेट स्ट्रेटेजी पसंद आई होगी। Be a part of a same party, that is what I call it, okay. और होपफुली आपको इससे कुछ लर्निंग देखने को मिली होगी। इस टिप को जरूर इंप्लीमेंट कीजिएगा और ऐसे एक्सक्लूसिव टिप अगर आप चाहते हैं तो इस चैनल पे फटाफट से मुझे कमेंट कीजिए, हमें चाहिए ऐसे ही एक्सक्लूसिव टिप ताकि आप ब्लॉगिंग में बाकी सबके कंपैरिजन में बहुत ही क्विकली और इजीली ग्रो कर सकें। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।